नमस्कार, मैं हूं दीपक शर्मा और आप देख रहे हैं Big News Banka की बड़ी खबरों के बुलेटिन में आपका स्वागत है। बढ़ते हैं खबरों की ओर। amarpur थाना क्षेत्र के सुप्रसिद्ध बाबा जेठौरनाथ महादेव मंदिर का सौंदर्यीकरण एवं पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने को लेकर amarpur विधायक सह ग्रामीण कार्य मंत्री जयंत राज कुशवाहा ने पर्यटन विभाग के मंत्री को पत्र प्रेषित कर इस दिशा में पहल करने की अपील की है। पत्र में उन्होंने कहा है कि धार्मिक दृष्टिकोण से यह काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर माना जाता है। यहाँ प्रतिवर्ष सावन माह में लाखों श्रद्धालुओं की भीड़ रहती है। महाशिवरात्रि के अवसर पर आठ दिनों तक विशाल मेला का आयोजन किया जाता है। Chandan नदी के तट पर मनोरम वादियों के बीच यह मंदिर अवस्थित है। पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करने की अपार संभावनाएं हैं। Sambhuganj प्रखंड के गौरीपुर पहाड़ पर अवस्थित शिव मंदिर भी काफ़ी प्रसिद्ध है एवं दार्शनिक स्थल के रूप में विकसित है। इन सभी स्थलों को पर्यटन सर्किट से जोड़ने पर दूर दूर से पर्यटकों के आने की संभावनाएं बढ़ेंगी। पर्यटकों के आने से जहां एक तरफ राजस्व की बढ़ोतरी होगी तो वहीं दूसरी तरफ काफ़ी हद तक क्षेत्र में बेरोजगारी की समस्या दूर होगी। मंत्री के पहल के बाद क्षेत्र में खुशी की लहर देखी जा रही है। क्षेत्र के समाज सेवी शंकर सिंह, भोलू पोद्दार, मनीष झा, विशनपुर पंचायत के मुखिया सूर्यदेव सिंह, रतनपुर मकदुमा पंचायत के मुखिया नकुल प्रसाद सिंह समेत अन्य लोगों ने मंत्री को इस पहल के लिए बधाई दिया है। रिहायशी क्षेत्र में अवैध ढंग से संचालित ईंट भट्टे की चपेट में आने से तेरह वर्षीय बच्चे बासुकी यादव की मौत हो गई। वहीं एक दूसरा बच्चा जख्मी हो गया। घटना बांका जिले के सदर अनुमंडल के बांका थाना के मनियारपुर की है। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि शंभू यादव ईंट भट्टा के बगल के गैर मजरूआ जमीन में काफी दिनों से गोहाल बनाकर रहता था। घटना के दिन कुछ कार्य से परिवार के अन्य सदस्य कहीं दूसरे जगह चले गए थे और बच्चा गोहाल में ही खेल रहा था। अचानक भट्टा भरभरा कर बच्चे पर ही गिर गया और बच्चे की दर्दनाक मौत हो गई। घटना के बाद सैकड़ों लोगों की भीड़ घटनास्थल पर इकट्ठा हो गई और भट्टा संचालक की मनमानी के चलते बच्चे की मौत होना बता रहे हैं। मृतक के पिता की माने तो पूर्व में भी भट्टा संचालक जमीन खाली करने की चेतावनी दे चुका था। घटना के बाद स्थानीय प्रशासन घटनास्थल पहुंचकर मामले की जांच करते हुए सबको कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सदर अस्पताल भेज दी है। साथ ही पुलिस अवैध ढंग से भट्टा संचालित करने और बच्चे की मौत को लेकर संचालक अमर चौधरी के विरुद्ध कार्रवाई करने की बात कही। पिछले दिनों बांका के नवटोलिया स्थित मदरसा में हुए बम विस्फोट को लेकर भाकपा माले का राज्य स्तरीय टीम घटनास्थल का दौरा कर हकीकत से रूबरू होने की कोशिश की। तीन स्तरीय टीम में भाकपा माले के बिहार राज्य कमेटी के सदस्य एस के शर्मा, एक्टू के राज्य सचिव मुकेश मुक्त और बांका जिला के संयोजक संजय मंडल ने दौरा किया। इस बाबत एस के शर्मा ने घटना को समान घटना बताते हुए जिला प्रशासन की अब तक जांच रिपोर्ट पर संतोष जताया। यही नहीं, उन्होंने कहा कि जिले के अन्य लोगों के द्वारा भी जानकारी लेने पर लोग भी घटना को सामान्य बता रहे हैं, लेकिन घटना को कुछ लोगों द्वारा व्यापक रूप देने की कोशिश की जा रही है।
ये घटना तो स्पॉट पर देखने के बाद ये बिल्कुल सामान्य घटना जैसा ही प्रतीत हो रहा है।
और इस मामले में हम लोगों को लगता है कि बांका के प्रशासन ने जो बयान दिया है, जो इन्वेस्टिगेशन का अब तक का अपनी रिपोर्ट का जो जिक्र किया है, वो लगता है कि बिल्कुल सटीक है। हम लोगों का आने का मूल मकसद ये है कि हम लोग थोड़ा इसकी गहराई में जा सकें, क्योंकि पूरा बांका जिला में इस घटना को लोग सामान्य घटना मान रहे हैं।
amarpur प्रखंड अंतर्गत बैजूडी पंचायत के अमीनपुर गांव के वार्ड नंबर छह के ग्रामीण जल जमाव से खासे परेशान हैं। हल्की सी बारिश में भी काफ़ी जल जमाव हो जाने के कारण आम लोगों को आवाजाही में खासी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। मौके पर ग्रामीण पिंटू कुमार, रितेश कुमार, Chandan कुमार, कुंदन कुमार, निरंजन कुमार, रीता देवी, पार्वती देवी, पूजा देवी आदि बताते हैं कि विगत 20 वर्षों से अमीनपुर गांव के ग्रामीण पक्की सड़क के लिए ललायित है। यहां पानी निकासी के लिए कोई भी नाला का निर्माण कार्य नहीं किया गया है, जिस कारण हल्की सी बारिश में भी पूरा जल जमाव हो जाता है। निकासी व नाला निर्माण नहीं होने से बारिश का पानी आम लोगों के घरों में प्रवेश कर जाते हैं, जिस कारण आम लोग आए दिन गंभीर से गंभीर बीमारियों का शिकार होकर अपने हालात पर आंसू बहाने को मजबूर हो गए हैं। पंचायत के मुखिया चुनाव के समय तमाम तरह के वायदे कर चुनाव जीत गए और चुनाव जीतने के बाद मुखिया अपने कानों में रुई डालकर बैठे हैं। इन्हें आम जनता की सुख दुख से कोई मतलब नहीं रह गया है। इंग्लिश मोड़ Sambhuganj मुख्य मार्ग पर कुमारपुर स्कूल के समीप शुक्रवार की अर्धरात्रि बाइक और पिकअप वाहन की टक्कर में बाइक सवार दो युवक जख्मी हो गए। स्थानीय लोगों की मदद से जख्मी amarpur थाना क्षेत्र के कापरी चक गांव निवासी परशुराम कापरी एवं गौतम कुमार को इलाज के लिए रेफरल अस्पताल लाया गया, जहां डॉक्टर मुकेश कुमार के द्वारा दोनों जख्मी का प्राथमिक उपचार कर परशुराम कापरी की गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए भागलपुर मायागंज अस्पताल रेफर कर दिया। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मायागंज अस्पताल में शनिवार की चार बजे सुबह इलाज के दौरान परशुराम कापरी की मौत हो गई। युवक की मौत के बाद युवक की मां प्रमीला देवी समेत अन्य परिजनों का रो रो कर बुरा हाल हो गया है। ग्रामीणों से मिली जानकारी के अनुसार डेढ़ वर्ष पूर्व ही परशुराम कापरी का विवाह तारापुर के दुर्गापुर गांव में हुई थी। विवाह के बाद मृतक को छह माह का एक पुत्र है। शुक्रवार की रात्रि परशुराम गांव के ही गौतम कुमार के साथ बाइक पर सवार होकर सोनदिहा जा रहा था, तभी कुमारपुर बगीचे के समीप विपरीत दिशा से आ रही पिकअप वाहन ने अनियंत्रित होकर धक्का मार दिया। मौके से चालक अपनी वाहन लेकर फरार हो गया। युवक की शव का भागलपुर अस्पताल में पोस्टमार्टम के लिए amarpur स्थित कापरीचक गांव लाया गया है। बांका जिले के amarpur शहर के वार्ड नंबर सात में Banka anti liquor task force के इंस्पेक्टर अजीत कुमार एवं एसआई उपेंद्र कुमार के नेतृत्व में अवैध शराब की धरपकड़ के लिए छापेमारी अभियान चलाया गया। छापेमारी अभियान के तहत वार्ड नंबर सात निवासी सोनू शाह के घर से 750 एमएल रॉयल स्टेग की छह पीस, 375 M L imperial blue company की चार पीस, 375 एमएल ब्लेंडर कंपनी की तीन पीस, 180 एमएल ब्लेंडर की एक पीस, 375 एमएल रॉयल स्टैग की 15 पीस विदेशी शराब बरामद किया गया। मौके से कारोबारी फरार होने में कामयाब हो गया। छापेमारी के दौरान गली में बाइक से जा रहे एक युवक की तलाशी ली गई। तलाशी के दौरान युवक के कमर से 375 एमएल इंपेरियल ब्लू की दो विदेशी शराब बरामद किया गया। मौके पर युवक को बाइक समेत गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार युवक वार्ड नंबर सात निवासी प्रीतम कुमार शाह बताया गया। तो अभी तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।